Good morning students, welcome to my new lecture of industrial fluid power. Last class में हमने डबल एक्टिंग Compressor देखा था, आज हमें Multistage compressor देखना है। ये भी न्यूमेटिक सिस्टम में यूज़ किया जाता है। अभी हम लोग Compressor पढ़ रहे हैं। Compressor क्या होता है? एक तरह का डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर के फॉर्म में कन्वर्ट करता है या फिर हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है कोई भी गैस का, एयर का, उसी को हम लोग Compressor बोलते हैं। तो डायरेक्टली हम लोग यहाँ पर डायग्राम में आते हैं, पहले डायग्राम देख लेते हैं, उसके बाद फिर वर्किंग को आपको जैसे थ्योरेटिकल फॉर्म में बताते हैं वैसे बता देंगे। यहाँ पर आपको कंस्ट्रक्शन सारा दिखा देते हैं। Compressor क्या होता है? जो एयर को कंप्रेस करने के लिए यूज़ करते हैं, उसका प्रेशर को इंक्रीज़ करने के लिए यूज़ करते हैं और साथ में यहाँ पर टेम्परेचर भी इंक्रीज़ करता है। तो Multistage compressor का यूज़ वहाँ करते हैं जहाँ पर हमें ज़्यादा प्रेशर का जो रिक्वायरमेंट है। तो होता क्या है कि अगर हम लोग सिंगल सिलेंडर में ज़्यादा प्रेशर गेन करेंगे तो वहाँ पर जो गैस होगा, जो जिसे हम कंप्रेस कर रहे हैं, वो उसका टेम्परेचर काफ़ी हाई हो जाएगा। अगर एक ही स्टेज में हम लोग बात करेंगे, अगर सिंगल सिलेंडर लगाकर हम लोग बात करेंगे तो वहाँ पर जो गैस होगा या एयर होगा, अगर उसको मान लीजिए कि हम लोग अचानक से एक ही स्टेज में, एक ही कंप्रेशन स्ट्रोक में हम लोग चाहेंगे कि 50 बार तक पहुँचा दें, 40 बार तक पहुँचा दें, तो अंदर का टेम्परेचर जो होगा वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाएगा। और उसके लिए फिर बाहर का जो सिलेंडर का मटेरियल होना चाहिए वो काफ़ी हाई क्वालिटी का होना चाहिए, काफ़ी कॉस्ट हमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो उन सबको रिड्यूस करने के लिए और हमें वर्क इनपुट कम देने के लिए, क्योंकि Compressor है, Compressor में हमें वर्क इनपुट भी देना पड़ता है, कुछ मोटर के थ्रू हमें पावर भी सप्लाई करना पड़ता है। तो जैसे ही सिस्टम का, जैसे ही गैस का टेम्परेचर इंक्रीज़ कर जाएगा बहुत ज़्यादा, तो वहाँ पर हमें वर्क ज़्यादा देना पड़ता है। आप देखे होगे, आप पढ़े होगे, जब पावर इंजीनियरिंग पढ़ रहे होगे तो वहाँ पर आपको नज़र आया होगा जो वर्क इनपुट हम लोग देते हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होता है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा तो हमें वर्क इनपुट ज़्यादा सप्लाई करना पड़ेगा। इवन आप रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में भी देखे होंगे जो Compressor लगा हुआ होता है और जहां हम लोग पावर सप्लाई करते हैं इवेपोरेटर के बाद जो Compressor लगा हुआ होता है वहां पर हम बहुत ज़्यादा सुपर हीटेड उसको नहीं करते हैं। इवेपोरेटर के बाद ज़्यादा सुपर हीटेड करने की वजह से टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा तो Compressor में हमें ज़्यादा पावर सप्लाई करना पड़ेगा, तो वहाँ पर हमारा COP decrease कर जाता था। तो सेम कंडीशन यहाँ पर भी है, जहाँ पर हमें जहाँ पर अगर हम लोग को पावर सप्लाई करना है, जहाँ पर हमें पावर इनपुट, वर्क इनपुट देना है, तो हम लोग क्या करते हैं कि उसको दो पार्ट में सिलेंडर को डिवाइड कर देते हैं। एक पार्ट में हाफ कुछ हम लोग कर लेते हैं, उसका प्रेशर को इंक्रीज़ कर लेते हैं और फिर उसको बाद में कुछ इंटरकूलर लगाकर हम लोग कूल कर देते हैं। आगे हम लोग अभी प्रोसेस देखने वाले हैं, वो कूल कर देते हैं। तो यहाँ पर होता क्या है, दो सिलेंडर लगा होता है। कंपोनेंट हम लोग देख लेते हैं जल्दी। कंपोनेंट में क्या होता है, यहाँ पर एयर फिल्टर लगा हुआ है जो क्या करेगा, एयर का सप्लाई जब अंदर जाएगा, जब सक्शन होगा, जब एयर को सक करेगा, ये फर्स्ट वाला इस सिलेंडर 1 है, इसको हम लोग लोअर प्रेशर सिलेंडर बोलते हैं, लो प्रेशर सिलेंडर, यहाँ पर प्रेशर लो होता है। और सेकंड वाला सिलेंडर ये है, इसको बोलते हैं हाई प्रेशर सिलेंडर।
जब एयर लो प्रेशर सिलेंडर में इन करेगा तो क्या होगा, ये फिल्टर होते हुए इन करेगा। जैसे ही पिस्टन नीचे मूव करता है वो वहाँ सक्शन हो जाता है, जैसे हम लोग अब तक पढ़े हैं। जैसे पिस्टन नीचे मूव करता है वहाँ पर एक्सपेंशन होकर फिर सक्शन स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर सक्शन हो गया, उस टाइम डिलीवरी वाल्व यहाँ पर क्लोज रहेगा। अब ये एक मोटर से कनेक्टेड है, यहाँ पर मोटर से कनेक्टेड है। ये हमारा क्रैंक है, क्रैंक शाफ्ट जिसको बोलते हैं, जो आप देखे होंगे, आप फोर व्हीलर या आईसी इंजन में भी आप देखे होंगे, क्रैंक शाफ्ट से यहाँ पर कनेक्टिंग रड कनेक्टेड होता है। ये कनेक्टिंग रड है, यहाँ पर दो सिलेंडर लगा हुआ है, दोनों एक ही क्रैंक शाफ्ट से कनेक्टेड है। यहाँ मोटर से पावर हम लोग सप्लाई कर रहे हैं। पिस्टन जिसकी वजह से अप डाउन मोशन हमें मिल रहा है। अब बीच में क्या लगा हुआ है, ये हमारा इंटरकूलर लगा हुआ है। इसका काम क्या है कि जब लो प्रेशर सिलेंडर से, मतलब फर्स्ट सिलेंडर से जो कंप्रेस्ड एयर निकलेगा, क्योंकि कंप्रेशन की वजह से जब प्रेशर उसका हाई होगा तो क्या होगा, उसका टेम्परेचर भी हाई हो जाएगा। और टेम्परेचर हाई होने की वजह से क्या होगा कि टेम्परेचर जब हाई होगा तो सेकेंड स्टेज में जैसे ही वो आएगा तो हाई टेम्परेचर पर जब कोई गैस होता है तो उसे हम लोग ज़्यादा वर्क इनपुट देना पड़ता है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर इंटरकूलर वहाँ पर टेम्परेचर को उसका डिक्रीज़ कर देते हैं। डिक्रीज़ करके इनिशियल टेम्परेचर के आसपास ले आते हैं उसका टेम्परेचर को, और फिर हाई लोअर फिर हायर प्रेशर में वो सप्लाई होकर फिर से उसको कंप्रेस करते हैं, जिससे क्या होता है उसका प्रेशर काफ़ी हाई हो जाता है और फिर उसको जहाँ पर भी हमें सप्लाई करना है बाहर उसको सप्लाई कर देते हैं। फिर से एक बार देख लेते हैं क्या क्या है, कैसे वर्क कर रहा है। जैसे ही पिस्टन यहाँ पर मान लीजिए इनिशियल स्टेज में पिस्टन था, ये पिस्टन नीचे जैसे ही मूव करना स्टार्ट हुआ, यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर जो होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कंपेरिजन में डिक्रीज हो जाएगा, जिससे क्या होगा ये वाल्व जो होगा इनलेट वाल्व ये ओपन हो जाएगा और सक्शन स्ट्रोक जो होगा हमारा स्टार्ट हो जाएगा। फिल्टर एयर जो होगा फिल्टर के थ्रू होते हुए, एयर फिल्टर के होते हुए फर्स्ट सिलेंडर में हमारा इन कर जाएगा, जो कि लो प्रेशर सिलेंडर है। साइज़ का आप बता दूं, फर्स्ट सिलेंडर का साइज़ थोड़ा ज़्यादा होता है as comparison to second cylinder, क्योंकि फर्स्ट सिलेंडर में जो होता है एयर कंप्रेस्ड फॉर्म में नहीं होता, उसे हमें कंप्रेस करना पड़ता है। और सेकंड सिलेंडर में क्या होता है कि ऑलरेडी फर्स्ट सिलेंडर से हम लोग कंप्रेस करके उसका वॉल्यूम को रिड्यूस कर दिए हैं, तो सेकंड सिलेंडर का साइज़ हम लोग थोड़ा कम ही रखते हैं, क्योंकि कंप्रेस्ड एयर आएगा तो वो कम स्पेस लेगा और उससे अगर हम लोग ज़्यादा वॉल्यूम दे देंगे तो फिर से वो एक्सपैंड हो जाएगा, जिससे उसका प्रेशर जो होगा वो डिक्रीज हो जाएगा। इसलिए सेकंड सिलेंडर का जो साइज़ होता है, जो हायर प्रेशर का सिलेंडर का साइज़ होता है, वो पहले से ही छोटा रहता है, थोड़ा सा उसका डायमीटर कम होता है। तो यहाँ मोटर से कनेक्टेड है, मोटर कंटिन्यूसली पावर सप्लाई कर रहा है। फर्स्ट सिलेंडर में आया, यहाँ पर हम लोग कंप्रेशन दे दिए। कंप्रेशन देने की वजह से इसका प्रेशर हाई हुआ, तो प्रेशर हाई होने की वजह से टेम्परेचर भी इसका हाई हो गया। अब टेम्परेचर हाई हो गया तो क्या होगा, जैसे ही ये अगर यहाँ पर इंटरकूलर नहीं होता और सेकंड स्टेज में हम लोग इसको भेज देते हैं, तो सेकंड स्टेज में भेजने के बाद क्या होता है कि टेम्परेचर हाई होने की वजह से यहाँ पर पावर सप्लाई हमें ज़्यादा देना पड़ता है, अदरवाइज़ यहाँ पर कंप्रेशन उतना ज़्यादा हाई प्रेशर हमें नहीं मिल पाता। तो यहाँ पर पावर सप्लाई कम देने की वजह से क्या करते हैं हम लोग बीच में इंटरकूलर लगा देते हैं, जो क्या करता है उसके हीट को निकाल लेता है, हीट को निकाल लेता है कांस्टेंट प्रेशर पे मानते हुए। जैसे हम लोग हीट एक्सचेंजर पढ़े हैं, मानते हैं वहाँ पर कि कांस्टेंट प्रेशर पे हीट को एक्सचेंज कर रहा, तो यहाँ पर भी सिमिलरली हीट एक्सचेंजर वही होता है। यहाँ पर इंटरकूलर होता है जो हीट को एक्सचेंज कर लेता है, जिससे क्या होता है उसका टेम्परेचर डिक्रीज़ हो जाता है और प्रेशर में स्लाइटली थोड़ा बहुत वेरिएशन हो सकता है, क्योंकि टेम्परेचर अगर डिक्रीज़ कर रहा है, टेम्परेचर उसका डिक्रीज़ कर रहा है तो प्रेशर में थोड़ा सा वेरिएशन होता है। लेकिन हम लोग मानते हैं कि वहाँ पर हीट एक्सचेंजर, ऐसे भी आप हीट एक्सचेंजर अगर पढ़े होगे तो हीट एक्सचेंजर में आप मानते हैं कि कांस्टेंट प्रेशर पे वहाँ पर वर्क करता है वो। तो यहाँ पर जो कंप्रेस्ड एयर है फर्स्ट लोअर सिलेंडर से जो आ रहा है या लो प्रेशर से आ रहा है सिलेंडर से, वो आएगा सेकंड वाले में, सेकंड सिलेंडर में इन कर जाएगा और फिर यहाँ पर जैसे ही इन करेगा वहाँ पर फिर से कंप्रेस हो जाएगा। वो कंप्रेस्ड होकर हाई प्रेशर वहाँ पर सप्लाई करेगा और फिर वाल्व के थ्रू, डिलीवरी वाल्व के थ्रू जहाँ पर हमें सप्लाई करना है वहाँ पर हमें सप्लाई कर लेंगे। यहाँ पर बेनिफिट और भी होता है, आप जब देखे होगे वहाँ पर पढ़े होगे Compressor पावर इंजीनियरिंग में, तो पीवी डायग्राम आप देखे होगे। तो अगर हम डायरेक्टली किसी को एक गैस को डायरेक्टली हम हाई प्रेशर पर पहुँचाएंगे तो हमें ज़्यादा वर्क इनपुट देना पड़ता है, ज़्यादा हम लोगों को वर्क इनपुट देना पड़ता है। पीवी डायग्राम से देखे होगे यहाँ पर डायरेक्टली मान लीजिए हमें इस प्रेशर तक पहुँचाना है तो हमें ज़्यादा वर्क इनपुट देना पड़ेगा। तो हम लोग उसको क्या करते हैं, इंटरकूलर लगाकर क्या करते हैं, पहले यहाँ से यहाँ जाते हैं, फिर यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर पर हीट को निकाल लेते हैं, तब फिर यहाँ पर हम लोग यहाँ पर उस प्रेशर पर पहुँचाते हैं। जिससे क्या होता है, जो इतना पोर्शन होता है ये हम लोग का हीट जो होता है सप्लाई करना वो हमें नहीं देना पड़ता है। इतना जो यहाँ पर जो वर्क हो रहा है, पीवी डायग्राम का जो एरिया होता है वो वर्क को रिप्रेजेंट करता है। इतना जो एरिया होगा वो हमें वर्क, इतना वर्क जो होगा हम लोग को वहाँ पर नहीं देना पड़ेगा, मोटर के थ्रू इतना वर्क हमें सप्लाई नहीं करना पड़ेगा। तो हमारा जिससे क्या होता है, आपको Compressor का एफिशिएंसी भी इंक्रीज़ होता है। कम आउटपुट में हम लोग कम इनपुट में हम लोग ज़्यादा आउटपुट गेन कर लेते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर इंटरकूलर लगाते हैं। और Multistage compressor का जहाँ पर भी हाई प्रेशर का रिक्वायरमेंट होता है तो हम लोग सिंगल सिलेंडर अगर यूज़ करेंगे तो हमें उसका मटेरियल का कॉस्टिंग काफ़ी हाई हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, एक लोअर प्रेशर सिलेंडर कर देते हैं, एक हायर प्रेशर सिलेंडर कर देते हैं। दो पार्ट में वो डिवाइड हो जाता है और बीच में हम लोग एक इंटरकूलर लगा देते हैं जो क्या करता है, हीट को कंप्रेस होने के बाद हीट को वहाँ से निकाल लेता है। फर्स्ट स्टेज में कंप्रेस होने के बाद हीट को निकाल लेता है और फिर सेकंड स्टेज में वो जाता है, फिर वहाँ पर फिर से कंप्रेस होता है जिससे प्रेशर और उसका इंक्रीज हो जाता है और फिर जो हमें फंक्शन करना है परफॉर्म, वो हम लोग परफॉर्म कर लेते हैं। यही था इसका वर्किंग एंड कंस्ट्रक्शन। इसका देख लेते हैं थ्योरेटिकल फॉर्म में क्या है। तो बोल रहा है it is simply the compression of air or gas in two or more cylinders in place of single cylinder compression. वही बताया कि दो या दो से ज़्यादा सिलेंडर में यहाँ पर कंप्रेशन होता है। रीज़न में बता दिया क्यों होता है। अगर सिंगल सिलेंडर में हम लोग करेंगे तो वहाँ पर हाई प्रेशर के लिए हम लोग को वहाँ पर जो मटेरियल क्वालिटी होता है फिर हमें ज़्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक ही स्टेज में हम लोग करेंगे तो उसका प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा और उस टेम्परेचर को मटेरियल सस्टेन करेगा कि नहीं करेगा, इसलिए हम लोग मटेरियल की क्वालिटी पे भी ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग बीच में इंटरकूलर लगा दे रहे हैं जिसकी वजह से उसका टेम्परेचर डिक्रीज़ हो जा रहा है और फिर से हम लोग उसको कंप्रेस कर रहे हैं, ऑलरेडी कंप्रेस्ड गैस को फिर से और कंप्रेस कर रहे हैं जिससे वो हाई प्रेशर हम लोगों को मिले।
फिर सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है, as the pressure of air increases its temperature increases। वही बोल रहा है टेम्परेचर इंक्रीज करता है, जैसा ही प्रेशर बढ़ाते हैं टेम्परेचर भी इंक्रीज कर जाता है। It is essential to reduce the air temperature to avoid damage of the compressor and other mechanical element. जो भी अदर मैकेनिकल एलिमेंट है या फिर Compressor है उसको उसके डैमेज को अवॉइड करने के लिए टेम्परेचर उसका जो होगा गैस का या एयर का वो डिक्रीज़ होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम लोग इसलिए इंटरकूलर लगा देते हैं। यही बोल रहा है for the this purpose intercooler is installed between two single acting cylinder। मतलब यहाँ पर 2 TWO होगा, 2 सिंगल एक्टिंग सिलेंडर होगा। 2 सिंगल एक्टिंग सिलेंडर के बीच में हम लोग क्या करते हैं, इंटरकूलर लगा देते हैं। तो इंटरकूलर लगाने के लिए इफेक्ट तो आपको दिखाई दी है पहले से ही। इंटरकूलर लगाने से उसका टेम्परेचर बीच का स्टेज का टेम्परेचर डिक्रीज होता है और प्रेशर सेम रहता है, और सेम प्रेशर पर फिर से वो फिर से सेकंड स्टेज में जाता है और फिर वहाँ से प्रेशर उसका काफ़ी फिर से हाई हो जाता है। आगे देखते हैं, बोल रहा था compressed air from the first stage enters the intercooler where it is cooled. वही बोल रहा है फर्स्ट स्टेज से कंप्रेस्ड एयर इंटरकूलर में जाता है when it is cooled. आपने फिर डायग्राम में देखा, यहाँ पर आपको फिर से दिखा देता हूँ एक बार। वही बोल रहा है कंप्रेस्ड फॉर्म में, यहाँ पर जैसे ही कंप्रेस्ड होगा, कंप्रेस्ड होकर जब पिस्टन यहाँ पर आ जाएगा तो यहाँ से इंटरकूलर में इन कर जाएगा। इंटरकूलर में यहाँ पर ये कूल होगा, कूल होने के बाद प्रेशर सेम रहेगा और यहाँ पर फिर ये सेकंड स्टेज पे पिस्टन में, सेकंड स्टेज सिलेंडर में आ जाएगा। जैसे ये पिस्टन यहाँ होगा तो उस टाइम ये पिस्टन थोड़ा सा नीचे होगा और फिर वहाँ पे कंप्रेशन स्ट्रोक होगा और यहाँ पर फिर कंप्रेस्ड होकर बाहर एक्सपेंशन इसका बाहर जो एग्जॉस्ट इसका डिलीवरी वाल्व से बाहर निकल जाएगा। जहाँ पर भी भेजना है, यहाँ पर प्रेशर वेसल दे रहा है। अगर हमें प्रेशर वेसल में ज़रूरत है तो वहाँ पर करेंगे, नहीं तो एक्चुएटर में जहाँ सप्लाई करना होगा वाल्व के थ्रू, डिफरेंट वाल्व के थ्रू हम लोग वहाँ सप्लाई कर देंगे। फिर से देख लेते हैं, हम लोग फर्स्ट पॉइंट डिस्कस कर लिए वहाँ पर। सेकंड पॉइंट बोल रहा है the air is given as input to the second stage where it is compressed again. मतलब जहाँ पर कंप्रेस इसको फिर से करना है सेकंड स्टेज में, वहाँ पर जो इंटरकूलर से एयर आ रहा है वो इनपुट का काम कर रहा है, क्योंकि वहाँ पर जो इंटरकूलर से बाहर आ रहा है वो as a input second stage में, सेकंड स्टेज सिलेंडर में जाने वाला है। थर्ड पॉइंट बोल रहा है the multi stage compressor can develop a pressure of around 50 bar। लगभग 50 बार के आसपास ये प्रेशर को डेवलप कर सकता है Multistage compressor. तो Compressor का थ्योरेटिकल पोर्शन हमने देख लिया, क्यों मल्टी स्टेज यूज़ करते हैं ये भी हमने डिस्कस कर लिया। <clears throat> मल्टी स्टेज में क्यों दोनों का सिलेंडर का साइज़ कम होता है, एक का ज़्यादा होता है, ये भी हमने देख लिया। और लगाने से क्या बेनिफिट है, वर्क इनपुट पे क्या इफेक्ट होता है, वो भी हमने यहाँ पर देख लिया है। इसका कुछ एडवांटेज देख लेते हैं। एडवांटेज इसका बोल रहा है the work done in compressing the air is reduced, thus power can be saved। मतलब वर्क डन मैं जैसे बताया कि आपका टेम्परेचर जैसे ही डिक्रीज होता है तो वर्क डन हमें जो वर्क इनपुट सप्लाई करना पड़ता है, आपको पता होगा पंप और जो Compressor होता है वर्क इनपुट डिवाइस होता है, वहाँ पर वर्क हमें देना पड़ता है तब वो वर्क कर पाता है। और जो टर्बाइन होता है वो वर्क आउटपुट डिवाइस होता है, वहाँ पर हम लोगों को वर्क मिलता है। यहाँ पर हम लोग को वर्क सप्लाई करते हैं मोटर के थ्रू, यहाँ पर हम लोग को पंप में वर्क सप्लाई करना पड़ता है और मोटर में जो होता है वर्क हम लोग को मिलता है। वर्क मतलब कुछ हम लोग मैकेनिकल वर्क के बारे में बात करते हैं।
एनर्जी तो कहीं ना कहीं हमें देना ही पड़ता है, लेकिन हम लोग वर्क के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर वर्क हम लोग देते हैं मोटर के थ्रू, यहाँ पर हम लोग वर्क देते हैं तब हमारा Compressor या पंप काम करता है। तो इसीलिए यहाँ पर जितना कम वर्क हमें देना पड़ेगा उतना हमें Compressor का या पंप का एफिशिएंसी उतना हाई होता है। तो यहाँ पर वही बोल रहा है कि अगर हम लोग टेम्परेचर को उसका रिड्यूस कर देंगे या फिर यहाँ पर जो टेम्परेचर रिड्यूस करने से क्या होता है कि जो वर्क डन जो हम लोग देते हैं, वर्क देते हैं, वो रिड्यूस हो जाता है, जिससे क्या होता है पावर जो होता है हमारा सेव होता है। फिर सेकंड पॉइंट बोला है prevent mechanical problems as the air temperature is control. Air का टेम्परेचर हम लोग कंट्रोल कर रहे हैं तो जिससे कि जो मैकेनिकल एलिमेंट होता है जो वर्क करता है जिस पर, वो डैमेज होने से आपको प्रिवेंट हो जाएगा, वहाँ पर हमारा सेविंग होगा। फिर बोल रहा है थर्ड बोल रहा है the machine is smaller and better balance. बोल रहा है machine smaller and better balance है। हम लोग क्या करते हैं, छोटा छोटा सिलेंडर ज़्यादा लगा देते हैं, ज़्यादा स्टेज बढ़ा देते हैं, लेकिन अगर एक सिलेंडर लगाएंगे तो हमें ज़्यादा सिलेंडर का साइज़ हो जाएगा तो मशीन काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए बोल रहा है machine is smaller and better balance. और ज़्यादा सिलेंडर लगने की वजह से आपको देखा होगा बैलेंसिंग अगर आप पढ़े होंगे थ्री मशीन में तो वहाँ पर बैलेंस करना ज़्यादा आसान होता है। अगर ज़्यादा सिलेंडर हम लगा दें, नंबर ऑफ सिलेंडर, तो बैलेंस करना आसान होता है वहाँ पर, क्योंकि रेसिप्रोकेटिंग पोर्शन है ना, तो एक को हम अप मूवमेंट देते हैं, एक को डाउन मूवमेंट देते हैं, जिससे क्या होता है बैलेंसिंग हमारा काफ़ी अच्छा कंट्रोल हो जाता है। फिर हम लोग देखते हैं लास्ट पॉइंट बोल रहा है light moving parts usually made of aluminium thus less cost and better maintenance. बोल रहा है अलग अलग सिलेंडर में करने से और टेम्परेचर को डिक्रीज़ करने से हम लोग क्या करते हैं, लाइट मूविंग पार्ट्स का मटेरियल का भी हम लोग उसका जो सिलेंडर का कंस्ट्रक्शन है हम लोग कर सकते हैं, एल्यूमिनियम या एल्यूमिनियम अलॉय का भी करते हैं। आप लोग देखे होंगे आईसी इंजन में भी आजकल एल्यूमिनियम अलॉय का ही यूज़ किया जा रहा है। पहले हम लोग कास्ट आयरन का यूज़ करते थे, जिससे क्या होता था उसका वेट काफ़ी ज़्यादा हो जाता था, जिससे माइलेज भी उस पर माइलेज पर भी इफेक्ट पड़ता था। तो आजकल हम लोग एल्यूमिनियम या एल्यूमिनियम के अलॉय पर काम करते हैं, तो जिससे क्या होता है उसका कॉस्ट भी कम हो जाता है और बेटर मेंटेनेंस भी हो जाता है। और जो एफिशिएंसी होता है, जैसे आईसी इंजन में तो हमें एफिशिएंसी भी मतलब है, तो वहाँ पर हमें एफिशिएंसी भी अच्छा मिलता है। ये इसका एडवांटेजेस था। तो इसका वर्किंग हमने देख लिया, कंस्ट्रक्शन देख लिया, एडवांटेज देख लिया है। तो आज का वीडियो यहीं पे स्टॉप करते हैं। Multistage compressor हमारा कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट एक्सरसाइज से हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर आपको रोटरी Compressor देखेंगे। रोटरी Compressor में एक दो टाइप देख लेंगे। वहाँ पर ऑलरेडी आप लोग पंप में तो देख ही लिए हैं, when pump क्या होता है, स्क्रू पंप क्या होता है, तो वही है, उसी का हम लोगों को Compressor के फॉर्म में पढ़ना है, तो थोड़ा सा देख लेंगे। उसके बाद फिर हम लोग वाल्व में जल्दी इन कर जाएंगे। तो वीडियो कहीं पर स्टॉप करते हैं। तो अभी वीडियो से रिलेटेड डाउट होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.